नमस्ति दोस्तों स्वागेत है आप सब का मेरे चानल पर आप सब बहुत अच्छे हैं इस लोगडाउन में अपना ध्यान रखे चलिए आज की रेसिपी देख लेते हैं आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ बेंगॉल की बहुती पॉपुलर एक फिस्की रेसिपी तो आप उसे देख सकते हैं यह दूसरी रेसिपी है और यह स्टीम करके बनाई जाएंगी जिसे बेंगॉल में पा रोई फिश कहते हैं यह रोई मच्छी से बनाई जाती है मतलब रोगु फिश से बनाया जाता है और बहुत ही अच्छा और टेस्टी लगता है मुझे सबसे अच्छी चीज लगती है कि यह स्टीम करके बनाया जाता है इसमें तेल बहुत ही कम आप चाहें तो इसमें तेल स्किप भी कर सकते हैं तो रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें और प्लीज मेरे चानल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजे यहां भापाय रूई बनाने के लिए सबसे पहले हम मचली दे लेते हैं फिश को लेने के बाद आप उसे अच्छे से दड़ो लीजे और अपिर हल्दी और नमख, ठोड़ी से लाल मूर्चिका पावडर, ठोड़ी से हल्दी, ठोड़ी से धनिया पावडर, ठोड़ी सी रोस्टेड जीरा पावडर. थोड़ा सा एक चम्मच तेल सरसो का, इसे एड़ करके सब अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे. आप इसे मच्छी एड़ कर लेंगे और मच्छीों को हलके तरह से उपर नीचे से थोड़ा सा मिला लेंगे और हरी मिर्ची एड़ कर लेंगे आप इसे थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे पानी एड़ करके से अच्छे तरह के से मिला लेंगे नमक और तीखा आप अपने अनसार एड़ कीजे पानी एड़ करके से हलके हातों से मिला लीजे और उसके बाद इसको कवर कर लीजे इसका धकन बहुती टाइट तरीके से लगा दीजे अचली अब इसे स्टीम कर लेते हैं इसमें करने के लिए मैंने यहां कढ़ाई ली है या एक पतीला लिया है उसमें पानी भर लीजे चुछ आधा हो टिफिन बॉक्स के आप उसे गरम कर लेंगे और उसमें इस इपन्दा मिनिट मीरियम फ्लें पे अच्छी तरीके से बॉयल कर लेंगे 15 मिनट के बाद इस टिफिन बॉक्स को हम तल के साइड रख लेंगे और 5-7 मिनट के बाद यह हलका ठंडा हो जाए उसके बाद टिफिन बॉक्स को खोल कर हम इस मच्छीयों को सर्विंग बोल में ट्रांसफर कर लेंगे यह रेसेपी बनाने में जितना आसान लगता है उतना ही टेस्टी और डेली एसस का टेस्ट है जानने के लिए आप इस रेसेपी एक बर ज़रूर ट्राइ करें तो चली मिलेंगे आगली वीडियो पर तब तक लिए बाई बाई टेक क्यार और वीडियो के नीचे आके कर लिए थैंक्स फर वाचिए